तुलसी को जल देते समय रखें इन खास बातों का ध्यान, मां लक्ष्मी की बनी रहेगी कृपा। तुलसी माँ को जल देने से भगवान विष्णु की कृपा होती है। तुलसी के पौधे में जल चढ़ाते समय इस बात का ध्यान रखें कि जल चढ़ाने से पहले किसी भी तरह का अन्न ग्रहण ना करें। हमेशा तुलसी को जल अर्पित करने के बाद ही कुछ खाना चाहिए। तुलसी के पौधे में जल चढ़ाने का सही समय सूर्योदय से लेकर उसके 2-3 घंटे बाद तक का होता है। इस समय अवधि में ही तुलसी को जल चढ़ाना सर्वोत्तम माना जाता है। याद रखें कि तुलसी में हमेशा संतुलित मात्रा में ही जल चढ़ाना चाहिए। बहुत ज़्यादा जल चढ़ाने से तुलसी का पौधा जल्द ही खराब हो जाता है। तुलसी के पत्तों को कभी भी बेवजह ना तोड़ें। तुलसी के पौधे में माता लक्ष्मी का वास माना जाता है, इसलिए जब भी तुलसी की पत्तियां तोड़ें तो हमेशा हाथ जोड़कर उनसे अनुमति लें। इसे कभी भी चाकू, कैंची या नाखून से ना तोड़ें। ऐसा करना बेहद ही अशुभ माना जाता है। कभी भी रविवार और एकादशी के दिन तुलसी को जल नहीं चढ़ाना चाहिए और ना ही इस दिन तुलसी के पत्तों को तोड़ना या छूना चाहिए। माना जाता है कि रविवार और एकादशी के दिन माँ तुलसी का उपवास रहता है और इन दिनों में उन्हें जल चढ़ाने से उनका व्रत खंडित हो जाता है। कभी भी तुलसी को बिना नहाए या अपवित्र स्थिति में ना छूना चाहिए, इससे पूजा का फल नहीं मिलता।
मशरूम में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है और पकाने के बाद इसे तुरंत खा लेना चाहिए।
मान्यताओं के अनुसार महिलाओं को हमेशा तुलसी पूजन करते समय महिलाएं को अपने बालों को कभी भी खुला नहीं रखना चाहिए।
इसे दोबारा गर्म करने से इसमें मौजूद प्रोटीन खत्म हो जाता है, साथ ही ये पाचन तंत्र को भी नुकसान पहुंचाता है।
अन्य पूजा अनुष्ठानों की तरह तुलसी पूजा करते समय भी बालों को हमेशा बांधकर ही रखना चाहिए।
चावल। पके हुए चावलों को फिर से गर्म करके नहीं खाना चाहिए।
जब भी तुलसी में जल अर्पित करें, इस मंत्र का उच्चारण अवश्य करें।
अगर पके हुए चावलों को फ्रिज में ना रखा जाए तो ये बैक्टीरिया के लिए प्रजनन स्थल बन सकता है।
तुलसी मंत्र: महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्यवर्धिनी आदि व्याधि हरा नित्य तुलसी त्वम नमस्तुते नमस्तुते।
मुमकिन है कि इन्हें पकाते समय कुछ जीवाणु जीवित रहे हों। अंडे। अंडे में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है और यही वजह है कि ज़्यादातर लोग इसे ब्रेकफास्ट में खाना पसंद करते हैं।
वीडियो में दी गई जानकारी धार्मिक मान्यताओं के आधार पर है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आगे भी आपको ऐसी ही वीडियोस मिलती रहें।
अंडे को फिर से गर्म नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से इसमें मौजूद प्रोटीन खत्म हो जाता है। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आगे भी आपको ऐसी ही वीडियोस मिलती रहें।
धन्यवाद।